Dainik Chhattisgarh चैनल देखना शुरू कर चुके हैं आप और छत्तीसगढ़ प्रदेश की आज की तमाम सभी महत्वपूर्ण बड़ी खबरों की शुरुआत जय जोहार और नमस्कार के साथ। छत्तीसगढ़ में एक और बड़ा पिकअप हादसा हो गया, जहां बेमेतरा जिले में मजदूरों से भरी एक पिकअप पलट गई, जिसमें 35 घायलों में से 5 के हालात बेहद गंभीर है। छत्तीसगढ़ के बेमेतरा जिले में मजदूरों से एक भरी पिकअप अनियंत्रित होकर पलट गई, जहां हादसे में वाहन सवार 25 लोग घायल हो गए। 5 लोगों के हालात बेहद गंभीर है। सभी घायलों को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र नवागढ़ में भर्ती कराया गया। तो वही घटना की सूचना मिलने के बाद एसडीएम और तहसीलदार मौके पर अस्पताल पहुंचे। घटना नवागढ़ थाना क्षेत्र के झांकी की बताई जा रही है। कुछ दिनों पहले ही बलरामपुर जिले में एक भीषण दर्दनाक सड़क हादसा हो गया था, जहां राजपुर शंकरगढ़ मुख्य मार्ग के लड़ुआ में एक स्कॉर्पियो वाहन अनियंत्रित होकर के तालाब में पलट गई थी और डूब गई थी। इस हादसे में पिकअप सवार 8 लोगों की जान चली गई थी, जबकि मृतकों में 3 लोग एक ही परिवार के थे। इनमें से एक महिला और एक बच्चे भी शामिल थी। वहीं गाड़ी में 8 लोग सवार थे। सभी घायलों को अस्पताल भिजवाया गया, जहां पर डॉक्टर ने सभी को मृत घोषित कर दिया। वहीं अब एक और भीषण सड़क हादसा छत्तीसगढ़ के बेमेतरा से आ रही है। और अब खबर रायगढ़ से, जहां 44 हाथियों के दल ने किसानों की फसल को रौंदकर नुकसान पहुंचा दिया, जहां 18 किसानों की धान की फसल पूरी तरह बर्बाद हो गई। तो वहीं 3 गांवों में बिजली गुल कर दी गई। वहीं इसके लिए मुनादी भी कराई जा रही है। छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले के खरसिया रेंज में रात के समय हाथियों का एक दल पहुंचा, जिसने 44 हाथी मांड नदी पार करके कुर्रू गांव के खेतों में उतर आए हैं। इसकी जानकारी विभागीय कर्मचारियों को लगी तो आसपास के गाँवों की बिजली बंद कर दी गई, जिससे कोई भी घटना न घट सके। इसके अलावा तमनार रेंज के 44 हाथियों का दल छाल वन परिक्षेत्र पहुंचा हुआ है, जिसके बाद मंगलवार देर रात ये दल मांड नदी पार करके खरसिया वन परिक्षेत्र के काफरमार परिसर में पहुंच गया है और कुर्रू गांव के खेतों में चला गया, जिसके बाद हाथियों ने किसानों के धान की फसल को खाते और रौंदते हुए खेत में लगे स्प्रिंकलर पाइप को भी तोड़ दिया। हाथी दल के आने की सूचना वन विभाग को लगी तो रात में वन कर्मचारी प्रभावित गांव पहुंचे और उन पर निगरानी बनाए हुए हैं। वहीं एक और बड़ी खबर छत्तीसगढ़ के कोरबा से, जहां कटघोरा में ग्राम मंडई के पास दंतैल हाथियों का दल सड़क पार करते हुए दिखाई दिया। दोनों तरफ से आवागमन रुकवाया गया। दोपहिया वाहन से लेकर चार पहिया और भारी वाहनों के अब जो पहिए हैं वो थम गए। इतनी संख्या में हाथियों को नजदीक आने से देखने का रोमांच के साथ ही भय का माहौल देखने को मिला। जबकि बात करें तो वाहनों की लंबी कतारें नेशनल हाईवे के दोनों तरफ लगी हुई दिखाई दी हैं। गौरेला पेंड्रा मरवाही में स्मार्ट मीटर लगने के बाद बिजली बिल 50 से 55 हजार रुपए का बना, जहां जिन घरों में 300 बिल का आता था वहां 50 से 55 हजार रुपए का बिल देख करके ग्रामीण चौंक गए। गौरेला पेंड्रा मरवाही में बिजली विभाग ने घरों पर स्मार्ट मीटर लगाने का काम शुरू कर दिया है। जिन घरों में स्मार्ट मीटर लग गए हैं उनकी शिकायत है कि मीटर लगने के बाद से बिजली बिल में बढ़ोतरी हो गई है। लोगों का कहना है कि पुराने मीटर में जो बिल 300 रुपये का आता था वो अब स्मार्ट मीटर लगने के बाद 40 से 50 हजार रुपये तक आ रहा है। इसकी शिकायत बिजली विभाग के कार्यालय में भी की गई है, विभाग की ओर से ग्रामीणों को बिजली बिल पे करने को कहा गया है। वहीं बिजली विभाग के अधिकारियों का कहना है कि नए बिल के साथ पिछला बिल बकाया जुड़ कर आया है, जबकि उपभोक्ताओं का कहना है कि उन्होंने हर महीने अपने बिजली बिल का भुगतान किया हुआ है। जिन लोगों के घर पर बढ़ा हुआ बिजली बिल आ रहा है उनमें से अधिकतर बीपीएल परिवार से हैं और ऐसे में सवाल ये उठता है कि ये लोग इतनी बड़ी राशि का भुगतान कैसे करेंगे। उपभोक्ताओं ने पूरे मामले की जाँच की मांग की है। वहीं अब ये बिल सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हो रहा है। छत्तीसगढ़ में आगामी 10 नवंबर के बाद कड़ाके की ठंड पड़ने जा रही है। दिन रात का टेम्परेचर सामान्य से अधिक है, लेकिन 5 जिलों में अधिकतम तापमान 32 डिग्री के पार भी चला गया है। छत्तीसगढ़ में ठंड के लिए थोड़ा इंतजार और, क्योंकि मौसम विभाग के मुताबिक 10 से 20 नवंबर के बीच उत्तर पूर्वी हवाओं की वजह से रात के तापमान में गिरावट का दौर शुरू होगा। फिलहाल 10 नवंबर तक रात के तापमान में बदलाव की संभावना नहीं है। इस समय दिन और रात का टेम्परेचर सामान्य से अधिक बना हुआ है। मंगलवार को प्रदेश के 5 जिलों का तापमान 32 डिग्री से अधिक रहा, तो वहीं रायपुर में टेम्परेचर 33, दुर्ग में 33.6, जबकि कोरबा में 32, राजनांदगांव 32, बालोद में 32 डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि दुर्ग सबसे गर्म स्थान रहा, जहां पारा अधिकतम तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। रायपुर में हल्की ठंड अब महसूस होने लगी है, तो वहीं न्यूनतम तापमान भी 2 से 3 डिग्री तक गिर गया है। हालांकि दिन का तापमान अभी भी सामान्य से ऊपर बना हुआ है। वहीं अगर मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक बात करें तो 10 नवंबर तक रात के तापमान में बड़े बदलाव की संभावना नहीं है और इस समय दिन और रात का टेम्परेचर सामान्य से अधिक चल रहा है। छत्तीसगढ़ में अतिक्रमण हटाने गए वन कर्मचारियों पर ग्रामीणों ने हमला बोल दिया। पुलिस वालों ने इसके लिए मोर्चा संभाला हुआ है। छत्तीसगढ़ के सूरजपुर जिले के धर्मपुर का मामला है, जहां वन भूमि पर अतिक्रमण हटाने के दौरान वन कर्मचारियों और ग्रामीणों के बीच जमकर के झड़प हो गया और इस घटना का वीडियो भी सामने आया है। घटना धर्मपुर वन परिक्षेत्र की है, जहां सड़क किनारे कुछ ग्रामीणों ने लगभग 3 एकड़ वन भूमि पर खलिहान रखकर अतिक्रमण कर दिया था। वहीं ऐसे में वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और अतिक्रमण हटाने के लिए जेसीबी वाहन से खुदाई का कार्य शुरू किया गया। इस दौरान अतिक्रमणकारियों और ग्रामीणों ने वन विभाग की टीम के साथ जमकर विरोध किया और झड़प हो गई। स्थिति को देखते हुए प्रतापपुर और खड़गवां पुलिस को मौके पर बुलाया गया, जहां जिन्होंने ग्रामीणों को वहां से हटाया, स्थिति को नियंत्रण किया गया। फिलहाल वन अमला अतिक्रमित किए गए भूमि को सुरक्षित करने में लगी हुई है। एसडीओ प्रतापपुर वन परिक्षेत्र के अंतर्गत आशुतोष भगत ने कहा कि हम यहाँ प्रतापपुर परिक्षेत्र के धर्मपुर सर्कल में गणेशपुर बीट के कक्ष क्रमांक 23 में अतिक्रमण हटाने के लिए कार्यवाही कर रहे हैं। रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव को लेकर प्रदेश प्रभारी सचिन पायलट ने बैक टू बैक 2 जनसभाओं को संबोधित किया और कहा कि ये चुनाव संकेत देने वाले हैं।
रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव में प्रचार के लिए राजधानी पहुंचे कांग्रेस प्रदेश प्रभारी सचिन पायलट ने बैक टू बैक दो जनसभाओं को संबोधित किया। इसके बाद कांग्रेस भवन में पत्रकार वार्ता को भी संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कई विषयों पर भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा। छत्तीसगढ़ कांग्रेस प्रभारी सचिन पायलट ने दक्षिण विधानसभा क्षेत्र में दो चुनावी जनसभाओं को संबोधित किया और इस दौरान उन्होंने राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा है। पायलट ने कहा कि रायपुर का उपचुनाव हो या फिर झारखंड महाराष्ट्र का चुनाव, कांग्रेस की जीत होगी। जिस तरह से झारखंड और महाराष्ट्र में प्रधानमंत्री भाषण दे रहे हैं तो वो उनकी भाषा के स्तर को प्रकट करता है। उन्होंने कहा कि मैं खुद दोनों राज्यों में प्रचार करके आया हूं, दावे से कह सकता हूं कि भाजपा की बौखलाहट दिख रही है। उन्होंने कहा कि रायपुर उपचुनाव में युवा कांग्रेस अध्यक्ष को हमने उम्मीदवार बनाया है और ये चुनाव संकेत देने वाला है। रायपुर में 321 लोगों की हिंदू धर्म में घर वापसी कराई गई, जहां जगतगुरु नरेंद्राचार्य महाराज ने मार्गदर्शन किया। दरअसल राजधानी रायपुर के शंकर नगर स्थित बीटीआई ग्राउंड में जगतगुरु रामानंदाचार्य स्वामी नरेंद्राचार्य महाराज दक्षिण पीठ धाम के द्वारा एक दिवसीय प्रवचन दर्शन और मार्गदर्शन कार्यक्रम रखा गया और इस कार्यक्रम में 50 परिवारों के तकरीबन 321 लोगों की हिंदू धर्म में घर वापसी कराई गई। बात करें जानकारी देते हुए छत्तीसगढ़ पीठ के प्रमुख घनश्याम माहेश्वरी ने बताया कि स्वामी जगतगुरु रामानंदाचार्य के द्वारा दक्षिण भारत रत्नगिरी से पीठेश्वर हैं। जगतगुरु नरेंद्र महाराज के संस्थान द्वारा आयोजित किया गया था, जो उन्होंने कहा कि आज मार्गदर्शन और शुद्धिकरण का कार्यक्रम था। जो हिंदू धर्म में चले गए थे वहां उन्होंने खुद यहां पर आकर हिंदू धर्म में इनकी वापसी कराई। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने 36 विभूतियों को राज्य अलंकरण से सम्मानित किया और कहा कि छत्तीसगढ़ के 36 सम्मान इन्हें देखकर मुझे ऊर्जा मिलती है। छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित किए गए 3 दिवसीय राज्योत्सव के समापन और राज्य अलंकरण समारोह के अवसर पर मुख्य अतिथि के तौर पर उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ शामिल हुए, जहां उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि विकसित भारत के निर्माण के लिए ये सबकी भागीदारी की जरूरत है, इसमें छत्तीसगढ़िया का योगदान बढ़ चढ़ कर होगा। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ देश के लिए एक मिसाल, यहां मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के नेतृत्व में विकास के नए कीर्तिमान बनेंगे। इस मौके पर उन्होंने राज्य अलंकरण से सम्मानित सभी विभूतियों को बधाई देते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ के 36 सम्मान जिन्हें देखकर मुझे बेहद ऊर्जा मिलती है। रायपुर में बॉलीवुड सिंगर नीति मोहन ने कहा कि स्टेज पर बहुत मच्छर, मैंने 2-3 खा लिए, बहुत मजा आ रहा है। छत्तीसगढ़ राज्योत्सव में गानों पर लोग झूमते हुए दिखाई दिए। छत्तीसगढ़ राज्योत्सव के दूसरे दिन मंगलवार को जब नवा रायपुर में बॉलीवुड सिंगर नीति मोहन ने लाइव परफॉर्मेंस दिया, उन्होंने अपने गानों से लोगों का दिल जीत लिया। नीति के गानों पर लोग झूमते नजर आए, तो वहीं परफॉर्मेंस के दौरान सिंगर नीति को स्टेज पर मच्छरों और कीड़ों ने भी खूब परेशान किया। नीति बैक टू बैक अपनी परफॉर्मेंस देती रही। उन्होंने कहा कि स्टेज पर बहुत ही खास मेहमान उड़ रहे हैं।
नीति मोहन ने परफॉर्मेंस की शुरुआत जिया रे गाने से करी और इसके बाद बैंग बैंग घुंघरू टूट गए जैसे गाने पर लोगों का मन मोह लिया। आखिरी में उन्होंने पंजाबी सॉन्ग के अलावा दूसरे सिंगर भी गाने गाए, जिस पर लोगों ने जमकर डांस भी किया। वहीं बात करें राज्योत्सव की तो परफॉर्म करने से पहले नीति मोहन ने मीडिया से बातचीत करी और सवालों के जवाब भी दिए। इसके अलावा इंडस्ट्री में चाहे जो कोई भी हो, लेकिन मैंने ऐसा महसूस किया कि लड़कियों को अपनी जगह बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। श्री रामलला दर्शन योजना के लिए बिलासपुर संभाग से 850 श्रद्धालु अयोध्या के लिए रवाना हुए, जहां उद्योग मंत्री ने ट्रेन को हरी झंडी दिखा करके रवाना किया। छत्तीसगढ़ के सीएम विष्णुदेव साय के सरकार द्वारा शुरू किए गए श्री रामलला दर्शन योजना के शुभारंभ को लेकर श्रद्धालुओं में उत्साह का माहौल है। तो वहीं बिलासपुर संभाग के 850 श्रद्धालुओं को लेकर विशेष ट्रेन अयोध्या धाम के लिए रवाना किया गया। इस विशेष ट्रेन को श्रम और उद्योग मंत्री लखनलाल देवांगन, बेलतरा विधायक सुशांत शुक्ला और जिला पंचायत अध्यक्ष अरुण सिंह चौहान ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। अयोध्या धाम के यात्रा के लिए जाने वाले श्रद्धालुओं का स्टेशन में भव्य स्वागत किया गया। गाने बाजे और पारंपरिक नृत्य से उनका स्वागत हुआ। ये श्रद्धालु काशी विश्वनाथ का भी दर्शन करेंगे। बिलासपुर रेलवे स्टेशन पर भजन गाते हुए विशेष ट्रेन में सवार होकर के यात्री रवाना किए गए। सभी श्रद्धालुओं की रामलला के दर्शन की अभिलाषा पूरी होने जा रही है और ये श्रद्धालु मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के प्रति दिल से आभार व्यक्त करते नजर आए। छत्तीसगढ़ के रायपुर में सुनील सोनी पर लोगों का गुस्सा फूट पड़ा, जहां 67 एकड़ जमीन पर कब्जे से नाराजगी को लेकर के ये नाराजगी का सामना सुनील सोनी को करना पड़ा। छत्तीसगढ़ में रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव में प्रचार करने निकले बीजेपी प्रत्याशी सुनील सोनी के खिलाफ जनता का गुस्सा फूट पड़ा है। सुनील सोनी भाटागांव क्षेत्र में प्रचार करने निकले थे, जहां लोगों की चारागाह की 67 एकड़ जमीन पर हुए कब्जे को लेकर नाराज नजर आए। लोगों ने कहा कि आपकी सरकार रहने के बाद भी हमारी कोई भी सरकार सुनती नहीं। सुनील सोनी ने लोगों को शांत कराते रहे, लेकिन जनता नाराजगी जाहिर करते विरोध करती रही। बीती दोपहर को इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल रहा, जहां भूपेश बघेल ने भी इसको शेयर करके लिखा कि रायपुर दक्षिण की जनता ने तो भाजपा के निष्क्रिय प्रत्याशी को पानी पिला दिया। सुनील सोनी की माने तो वहां जमीन विवाद खत्म हो चुका है। गांव वाले शांति से बात कर रहे थे, तभी 3 कांग्रेसी सामने आकर भीड़ को भड़का रहे थे, वहां की फिजा बिगाड़ने का काम कर रहे थे। पूर्व सीएम के ट्वीट पर जो है भूपेश ने कहा कि लोगों ने परेशान किया, जमीनों पर कब्जा करवाया है, इसीलिए आज ऐसी स्थिति हुई है। और अब खबर सरगुजा से, जहां क्रिश्चियन नेशनल मोर्चा के सम्मेलन में जोरदार हंगामा हो गया, जहां आयोजन को ही बंद करना पड़ा। सरगुजा में रजवार समाज के लोगों ने आपत्ति जताई, जबकि दोनों पक्ष आपस में भिड़ गए तो पुलिस भी वहां पर मौके पर पहुंची। सरगुजा जिला मुख्यालय अंबिकापुर में क्रिश्चियन राष्ट्रीय मोर्चा का कार्यक्रम बीते दिन रजवार समाज के सामाजिक भवन में आयोजित किया गया, जहां समाज से सहमति लिए बगैर आयोजन को लेकर रजवार समाज के लोगों ने हंगामा कर दिया। मौके पर एएसपी समेत सरगुजा पुलिस की टीम ने मामला को संभाला और शांत कराया। आयोजन को भी बंद कराया गया। आयोजन के विरोध में लेकर दोनों पक्षों में जमकर बहस हुई। जानकारी के मुताबिक क्रिश्चियन राष्ट्रीय मोर्चा का सम्मेलन बीते दिन अंबिकापुर के राजमोहनी देवी मंदिर में भवन में किया जाना था, लेकिन राजमोहिनी देवी के समर्थकों ने कार्यक्रम का विरोध किया तो जिला प्रशासन से इसकी अनुमति निरस्त कर दी गई। इसके बाद ये कार्यक्रम का क्रिश्चियन समाज ने अंबिकापुर के गंगापुर स्थित रजवार भवन में आयोजित किया। आयोजन के दौरान क्रिश्चियन समाज और रजवार समाज के बीच जम करके विवाद हुआ। पटवारी को रिश्वत देने कलेक्टर से उधार मांगा गया। सरगुजा में भूस्वामी ने कहा कि मैं गरीब घूस देने में असमर्थ हूं, नक्शा दुरुस्त करने के लिए ये पैसे की मांग की जा रही थी। छत्तीसगढ़ के सरगुजा में पटवारी ने जमीन पर सड़क का नक्शा दुरुस्त करने की मांग को लेकर 10,000 रुपये एवज में रिश्वत मांगी तो परेशान भूस्वामी कलेक्टर जनदर्शन में आवेदन लेकर पहुंच गया। भूस्वामी ने पटवारी को रिश्वत देने के लिए कलेक्टर से 8,500 रुपये उधारी मांगा। भूस्वामी ने उधार की रकम एक महीने में वापस करने की बात कही। आवेदन मिलने से प्रशासनिक अमले में हड़कंप मच गया। अंबिकापुर एसडीएम फागेश सिन्हा ने कहा कि जांच करके मामले की कार्यवाही करेंगे। जानकारी के मुताबिक मोमिनपुरा निवासी मुस्तकीम ने 28 जून 2024 को अंबिकापुर की जमीन में भूस्वामियों की आपसी सहमति से 15 फीट सड़क बनाने का फैसला किया और इसके लिए नक्शा दुरुस्त करने का आवेदन एसडीएम अंबिकापुर के न्यायालय में पेश किया गया। एसडीएम न्यायालय ने 15 जुलाई को ज्ञापन जारी किया। अब खबर छत्तीसगढ़ के रतनपुर से, जहां हिंदू संगठनों का विरोध देखने को मिल रहा है। इलाके में तनाव की स्थिति देखने को मिल रही है। छत्तीसगढ़ के रतनपुर में चर्च के शुभारंभ से पहले बवाल मच गया। हिंदू संगठन चर्च खोलने की मांग को लेकर जमकर विरोध करते नजर आए। क्रिश्चियन समुदाय के लोगों ने आदिवासी समुदाय प्रार्थना घर के नाम से चर्च का निर्माण कराया है, तो वहीं जिसका जल्द ही उद्घाटन कार्यक्रम होना था और अब विरोध प्रदर्शन को देखते हुए आयोजकों ने उद्घाटन कार्यक्रम रद्द कर दिया है। पूरा मामला रतनपुर थाना क्षेत्र का है, जहां के बंगला भाठा गांव में बने चर्च के उद्घाटन कार्यक्रम में बिशप डायोसिस ऑफ छत्तीसगढ़ के सुषमा कुमार और कोटा विधायक अटल श्रीवास्तव शामिल होने वाले थे, लेकिन जैसे इस बात की भनक हिंदुवादी संगठनों को लगी तो इसका विरोध करना शुरू कर दिया गया। वहीं अब धार्मिक और ऐतिहासिक नगरी रतनपुर में चर्च शुरू करने के खिलाफ हिंदुवादी संगठन के नेता और कार्यकर्ताओं ने मोर्चा खोल दिया है। जमकर बवाल देखने को मिला, जहां हिंदुवादी संगठन के कार्यकर्ता चर्च स्थल पर हनुमान चालीसा का पाठ करने के लिए अड़ गए। वहीं हंगामा और विरोध प्रदर्शन को देखते हुए रतनपुर में बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। इसके अलावा विरोध प्रदर्शन को देखते हुए आयोजकों ने कार्यक्रम को भी रद्द कर दिया है। बलौदाबाजार से बड़ी खबर, जहां स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल झोला छाप डॉक्टरों पर कार्यवाही करने के सवाल पर भड़क उठे। दरअसल बलौदाबाजार में झोला छाप डॉक्टरों पर कार्यवाही करने के सवाल को लेकर स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल पत्रकारों पर भड़कते नजर आए, जहां उन्होंने पत्रकारों पर मानहानि का केस तक कराने की धमकी दे दी। जानकारी के मुताबिक स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल भाटापारा में आयोजित राज्योत्सव कार्यक्रम में पहुंचे थे और इस दौरान उनसे झोला छाप डॉक्टरों के खिलाफ कार्यवाही और अधिकारियों की वसूली को लेकर प्रश्न किए गए। इन सवालों पर श्याम बिहारी जायसवाल बिफर गए। उन्होंने पत्रकारों पर मानहानि का केस करने की धमकी दे दी। दरअसल मंत्री जायसवाल ने स्वतंत्रता दिवस समारोह के दौरान झोला छाप डॉक्टरों पर कार्यवाही करने की बात कही थी और इसी को लेकर एक पत्रकार ने उनसे पूछा कि अब तक एक भी झोला छाप डॉक्टरों पर कार्यवाही नहीं हुई है, इस पर आप क्या कहेंगे। इस पर जायसवाल ने कहा कि हमारे सामने एक भी मामला सामने नहीं आया है, कोई केस आएगा तो कार्यवाही की जाएगी। ये जवाब सुनकर एक पत्रकार ने फिर से प्रश्न किया कि क्या झोला छाप डॉक्टरों को बलौदा बाजार के अधिकारी बचाना चाह रहे हैं। इस सवाल पर मंत्री जायसवाल भड़क उठे और बोले कि अगर कोई सबूत है तो दीजिए, नहीं तो आप पर भी मानहानि का केस कराया जाएगा, अधिकारियों पर भी कार्यवाही की जाएगी।